नमस्कार। कर्नाटक की Siddaramaiah सरकार के नेता, विधायक और मंत्रियों में चल रहे हाई वोल्टेज ड्रामे से सीएम गद्दी पर संकट के बादल मंडराने शुरू हो चुके हैं। एक तरफ ढाई ढाई साल वाले फार्मूले के आधार पर कांग्रेस आला कमान ने डीके और Siddaramaiah के बीच समझौता करवाकर कर्नाटक में सरकार बनाई, तो दूसरी तरफ सत्ता की गद्दी पर बैठते ही मुख्यमंत्री Siddaramaiah ने उप मुख्यमंत्री DK Shivakumar को राजस्थान के कांग्रेसी नेता Sachin Pilot की तरह जलील करना शुरू कर दिया है। अब डीके Sachin Pilot की तरह ही सीएम Siddaramaiah गुट के कांग्रेसी नेता, विधायक और मंत्रियों से अगले पांच साल तक जलील होते रहेंगे या मध्य प्रदेश के ज्योतिरादित्य सिंधिया जी की तरह बगावती कदम डीके उठाएंगे, ये सवाल कर्नाटक की राजनीति में ढोल नगाड़ों के साथ शोर मचा रहा है। कर्नाटक कांग्रेस की Siddaramaiah सरकार में हड़कंप मचाने वाले डीके अब अकेले नहीं रहे हैं। अब डीके के साथ अनेकों डीके नए नवेले मुख्यमंत्री Siddaramaiah के खिलाफ सड़कों पर उतरकर बागी रुख अपना चुके हैं, जिनमें DK Shivakumar, DK Suresh, D Sudhakar जैसे कांग्रेसी नेताओं का हाई वोल्टेज ड्रामा कर्नाटक के साथ साथ पूरा देश बखूबी देख रहा है। लेकिन इस बार पहली दफा कांग्रेस से विधायक बनकर मंत्री बनने वाले कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष mallikarjun kharge के बेटे Priyank kharge ने कर्नाटक की राजनीति में खलबली मचा देने वाला बयान दिया है, जो एन केन प्रकार सीएम Siddaramaiah सरकार के लिए मुसीबत पैदा करने का काम करेगा। क्योंकि बजरंग दल वर्सेस बजरंग बली के मुद्दे से अभी कांग्रेस उभरी भी नहीं थी कि Priyank kharge ने अपनी धौंस जमाने और सस्ती लोकप्रियता पाने के लिए कर्नाटक में RSS पर प्रतिबंध लगाने का ऐलान कर दिया। Priyank kharge यही नहीं रुके, उन्होंने आगे गो हत्या कानून को खत्म करने और हिजाब पर प्रतिबंध लगाने वाले कानून को भी कर्नाटक में रद्द करने वाला बयान दिया, जिससे साफ नजर आ रहा है कि 24 घंटे पहले ही मानवाधिकारों का हवाला देकर एक विदेशी एनजीओ अमनेस्टी इंटरनेशनल इंडिया ने चार मांगों के साथ कर्नाटक की Siddaramaiah सरकार को आदेश दिया था कि कांग्रेस तुरंत प्रभाव से इन चारों मांगों को पूरा करे, जिसमें पहली मांग थी पूर्व की बीजेपी सरकार द्वारा लाए गए हिजाब प्रतिबंध कानून को रद्द किया जाए। इस कानून के तहत कर्नाटक के स्कूल कॉलेजों में हिजाब पहनकर जाने की अनुमति नहीं है। इस संगठन की दूसरी मांग थी गो हत्या रोकथाम कानून को वापस लिया जाए, जिसमें गो हत्या को पूर्व की बीजेपी सरकार ने एक संगीन अपराध मानकर गो हत्या रोकथाम कानून बनाया था। इस एनजीओ की तीसरी मांग थी जबरन धर्मांतरण विरोधी कानून की समीक्षा हो और इसे कर्नाटक में तुरंत प्रभाव से रद्द किया जाए, ताकि कर्नाटक में जबरन धर्मांतरण का घिनौना खेल बिना किसी रुकावट के आसानी से खेला जा सके। और इस एमनेस्टी इंटरनेशनल इंडिया एनजीओ की तरफ से चौथी मांग की गई थी कि कर्नाटक में जो लोग मुस्लिम दुकानदारों का बहिष्कार करने की आवाज़ उठाते हैं उनके खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाए। हालांकि सोशल मीडिया पर वायरल होने वाली ऐसी वीडियोज जिसमें कोई दुकानदार खाने में थूक रहा है या कोई खाने की चीज़ों में पेशाब कर रहा है या कोई हिंदुओं की आस्था को आहत करने वाली चीज़ों की मिलावट खाने में कर रहा है आदि अनेकों घटनाओं में जांच के बाद सामने आया कि एक समुदाय विशेष के ही ये दुकानदार इस तरह का काम कर रहे हैं। ऐसे में कुछ लोगों ने मुस्लिम दुकानदारों का बहिष्कार करने की आवाज़ उठाई थी, जिन पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई करने की मांग इस एनजीओ द्वारा कर्नाटक की Siddaramaiah सरकार से की गई है। Priyank Kharge ने RSS पर प्रतिबंध लगाने के साथ साथ गो हत्या रोकथाम कानून और हिजाब पर प्रतिबंध लगाने वाले कानून को कर्नाटक में रद्द करने के संकेत दे दिए हैं। Priyank Kharge की बयानबाजी के बाद ऐसा लग रहा है कि कांग्रेस की Siddaramaiah सरकार ने विदेशी मुल्क के एनजीओ एमनेस्टी इंटरनेशनल इंडिया की तरफ से दिए गए आदेश को हरी झंडी दिखा दी है। लेकिन Priyank Kharge जानबूझकर ये भूल गए कि किसी भी संगठन जैसे कि RSS पर प्रतिबंध लगाना किसी भी राज्य के पास अधिकार नहीं होता है। इसके अलावा हिजाब पर प्रतिबंध हटाने या फिर नहीं हटाने का मामला देश के सर्वोच्च न्यायालय सुप्रीम कोर्ट में विचाराधीन है। तो ऐसे में क्या कर्नाटक की Siddaramaiah सरकार सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले को दरकिनार करते हुए कर्नाटक के स्कूल कॉलेजों में हिजाब को अनुमति देगी, और देगी तो फिर क्या कर्नाटक की कांग्रेस वाली Siddaramaiah सरकार बच पाएगी? ये भी एक बड़ा सवाल कर्नाटक के साथ साथ पूरे हिंदुस्तान की राजनीति में उठ चुका है। इसके साथ ही गो हत्या रोकथाम को लेकर पूर्व की बीजेपी सरकार द्वारा लाए गए कानून को खत्म करने से लोकसभा चुनाव 2024 में कांग्रेस पार्टी को कर्नाटक के साथ साथ पूरे हिंदुस्तान में बहुत बड़ा नुकसान होने की आशंका तो जताई ही जा रही है, बल्कि कर्नाटक कांग्रेस में मौजूदा विधायक जो हिंदू समाज से हैं वो भी अपने समर्थकों की नाराजगी को देखते हुए Siddaramaiah सरकार के खिलाफ बागी रुख अपनाने के लिए मजबूर हो जाएंगे। तो ऐसे में लोकसभा चुनाव 2024 की पटकथा लिख रही कांग्रेस पार्टी अब Priyank Kharge के खिलाफ किसी तरह का एक्शन लेगी या फिर कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष का बेटा होने के नाते Priyank Kharge को कांग्रेस पार्टी बर्दाश्त करेगी, ये देखना काफी दिलचस्प होगा। लेकिन सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक Sonia gandhi ने Priyank Kharge की इस बयानबाजी के बाद mallikarjun kharge को लताड़ लगाई है, क्योंकि देश में कांग्रेस के हिंदू कार्ड वाले वोट बैंक में पार्टी को बहुत बड़ा नुकसान Priyank Kharge की इस बयानबाजी से हो सकता है। और अब कांग्रेस आलाकमान इस डैमेज की भरपाई करने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा रहा है। कर्नाटक में जीत दर्ज करने के बाद कांग्रेस ने लोकसभा चुनाव 2024 में उतरने के लिए टारगेट साफ मिशन की शुरुआत की है, जो देश में कांग्रेस का सफाया करेगा या फिर बीजेपी का, ये तो लोकसभा चुनाव 2024 के परिणाम ही तय करेंगे। लेकिन कर्नाटक में जिस प्रचंड जीत को लेकर अब तक कांग्रेस जश्न मना रही थी, अब वो मातम में बदलता हुआ दिखाई पड़ रहा है, क्योंकि DK Shivakumar ने कर्नाटक की Siddaramaiah सरकार के खिलाफ जो मोर्चा खोला है, उसमें कर्नाटक कांग्रेस के विधायकों की बगावत साफ-साफ दिखाई पड़ रही है और Siddaramaiah की सीएम गद्दी पर अब डीके ग्रहण लगने की कगार पर है। कर्नाटक में बजरंग दल पर प्रतिबंध लगाने की गारंटी तो पूर्व में ही कांग्रेस पार्टी दे चुकी है। ऐसे में अब कर्नाटक में RSS पर बैन लगाने की सुगबुगाहट भी तेज हो चुकी है। लेकिन कर्नाटक की राजनीति पर नजर डाली जाए तो Siddaramaiah सरकार पर संकट के बादल मंडराने के कई कारण हैं, जिनका निपटारा कांग्रेस पार्टी नहीं कर पा रही है। सबसे पहला कारण है कर्नाटक में कांग्रेस आला कमान द्वारा 50-50 फार्मूले यानी कि ढाई ढाई साल वाले फार्मूले पर मुख्यमंत्री बनाना, जिसमें डीके को Siddaramaiah के ढाई साल पूरे होने के बाद दूसरी पारी में मुख्यमंत्री बनाने का वादा कांग्रेस आला कमान द्वारा किया गया है। लेकिन दूसरे राज्यों में कांग्रेस पार्टी द्वारा ढाई ढाई साल वाले फार्मूले के आधार पर बनाए गए सभी मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्रियों में आपसी मनमुटाव के कारण कांग्रेस पार्टी में बागी रुख देखने को मिला है, जिससे पार्टी को इन सभी राज्यों में बहुत बड़ा नुकसान उठाना पड़ा है। राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, पंजाब, हिमाचल प्रदेश में कांग्रेसी नेताओं की आपसी फूट की वजह से कांग्रेस पार्टी में जो टूट हुई है, उससे इन राज्यों में कांग्रेस पार्टी का नामो निशान तक मिट चुका है। राजस्थान में Sachin Pilot ने अशोक गहलोत के खिलाफ मोर्चा खोलकर कांग्रेस पार्टी का राजस्थान में खात्मा कर दिया है। मध्य प्रदेश में ज्योतिरादित्य सिंधिया जी ने कमलनाथ के खिलाफ सड़कों पर उतरकर बीजेपी में शामिल होने का फैसला लिया, जिसके बाद पूर्व की कमलनाथ सरकार गिर गई और सिंधिया जी के साथ एक बड़ा वोट बैंक चला गया। पंजाब में कैप्टन अमरिंदर सिंह ने समय से पूर्व ही सीएम पद से इस्तीफा दे दिया और कांग्रेसी नेताओं में पड़ी आपसी फूट की वजह से पंजाब विधानसभा चुनाव 2022 में कांग्रेस पार्टी का सूपड़ा साफ हो गया। छत्तीसगढ़ में मुख्यमंत्री भूपेश बघेल और कांग्रेस नेता टीएस सिंह देव के बीच आपसी मनमुटाव की वजह से कांग्रेस पार्टी की अगले विधानसभा चुनाव में जमान जब्त होने तक की नौबत आ चुकी है। हिमाचल प्रदेश में मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू और रानी प्रतिभा सिंह के बीच चल रहे हाई वोल्टेज ड्रामे से कांग्रेस पार्टी को लोकसभा चुनाव 2024 में बहुत बड़ा नुकसान उठाना पड़ सकता है। ऐसी स्थिति अन्य राज्यों में भी कांग्रेसी नेताओं के बीच बनी हुई है, जहां पर कांग्रेस की सरकारें नहीं हैं, और अब इसी राह पर कर्नाटक कांग्रेस भी चल पड़ी है, क्योंकि मुख्यमंत्री Siddaramaiah गुट के नेताओं ने पूरे पाँच साल तक सीएम गद्दी पर कब्जा बनाए रखने के लिए DK Shivakumar के खिलाफ बोलकर उन्हें जलील करने का काम शुरू कर दिया है, जिससे DK Shivakumar तंग आकर अपने समर्थक 40 विधायकों के साथ कांग्रेस पार्टी को अलविदा भी कह सकते हैं, जो कर्नाटक में Siddaramaiah की सीएम गद्दी को ले डूबेगा। और इसकी एक झलक डीके दिखा भी चुके हैं, जब विधानसभा सत्र शुरू होने से ठीक पूर्व डीके ने बीजेपी नेता और पूर्व मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई और एसएम कृष्णन, जो बीजेपी के एक वरिष्ठ नेता हैं, उनसे बेंगलुरु में एक सीक्रेट बैठक की थी। चार दिन पहले ही डीके ने बीजेपी नेताओं का दरवाज़ा खटखटाकर कांग्रेस आलाकमान को एक बड़ा संदेश भेज दिया था, जिसमें कर्नाटक में डीके के बागी रुख भी देखने को स्पष्ट देखे देखने को मिले थे। कर्नाटक में सीएम गद्दी की लड़ाई के साथ साथ मंत्रिमंडल में शामिल होने के लिए कर्नाटक कांग्रेस के विधायकों में जबरदस्त जंग जारी है और मलाईदार मंत्रालयों पर कब्जा करने के लिए कर्नाटक कांग्रेस के विधायकों ने सीएम Siddaramaiah के खिलाफ मोर्चा खोलकर एक दूसरे के कपड़े फाड़ने शुरू कर दिए हैं। मैंने आपको पहले भी बताया था कि कर्नाटक कांग्रेस के विधायकों ने मुख्यमंत्री हाउस के सामने एक इस तरह का प्रदर्शन किया है, जिसमें सीएम Siddaramaiah और कांग्रेस आलाकमान के खिलाफ जमकर नारेबाजी हुई है। यहाँ पर जो भी विधायक और उनके समर्थक मौजूद थे, वो मंत्रिमंडल में शामिल होने के लिए सीएम Siddaramaiah पर दबाव बना रहे थे। इसके अलावा Rahul Gandhi और कांग्रेस की तरफ से चुनाव जीतने के लिए कर्नाटक की जनता जनार्दन को पांच गारंटियों का झांसा देकर फ्री की रेवड़ी बांटी गई थी, जिस पर Siddaramaiah सरकार ने बजट की कमी का हवाला देते हुए अपने हाथ खड़े कर दिए हैं। पहली गारंटी थी बेरोजगारी भत्ता, जिसको लेकर अब Siddaramaiah सरकार बोल रही है कि इस वर्ष जो बच्चे ग्रेजुएट होंगे, यानी इस वर्ष जो एग्जाम देकर के ग्रेजुएट होंगे, पास होंगे और या फिर डिप्लोमा होल्डर बनेंगे, सिर्फ उन्हीं बच्चों को अगले दो साल तक जो बेरोजगारी भत्ता देने के बारे में Siddaramaiah सरकार भविष्य में विचार कर सकती है। अभी किसी तरह का कोई भत्ता नहीं मिलेगा, भविष्य में ही इस पर विचार होगा, होगा भी या नहीं ये भी आने वाला वक्त बताएगा। इसके अलावा कांग्रेस और Rahul Gandhi की दूसरी गारंटी थी प्रत्येक परिवार को 10 किलो अनाज देना। इस पर भी सीएम Siddaramaiah ने स्पष्ट कर दिया है कि जिन परिवारों के पास अंत्योदय कार्ड हैं उनको ही भविष्य में जो 10 किलो अनाज देने के बारे में Siddaramaiah सरकार सोचेगी, यानी कि हाल फिलहाल कुछ भी कर्नाटक की जनता जनार्दन को नहीं मिलेगा। और अभी तक सिर्फ दो ही गारंटियां, जिसमें एक बेरोजगारी भत्ता और एक 10 किलो अनाज, इन दो ही गारंटियों पर Siddaramaiah सरकार की तरफ से नोटिफिकेशन जारी किए गए हैं। बची हुई तीन गारंटियों पर अभी तक किसी तरह का कोई नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया है, जिसमें एक तो महिलाओं को जो बसों में फ्री यात्रा का वादा है, इसके अलावा दो तीन हज़ार रुपये महीना जो भत्ता देने की महिलाओं को जो बात है वो भी है। यानी कि कुल मिलाकर के अभी तक दो ही गारंटियों पर नोटिफिकेशन जारी हुई हैं और दोनों ही गारंटियों में कांग्रेस पार्टी ने अपने हाथ खड़े करते हुए अपने वादों से मुकर गई है। इसके अलावा पूर्व की बीजेपी सरकार द्वारा गो हत्या रोकथाम कानून, हिजाब पर प्रतिबंध, जबरन धर्मांतरण पर प्रतिबंध आदि कानूनों को कर्नाटक में Siddaramaiah सरकार द्वारा रद्द करने की आवाज़ उठने से भी कर्नाटक कांग्रेस के विधायक, नेता और मंत्रियों में आपसी मनमुटाव चरम सीमा पर है। कर्नाटक कांग्रेस की इन सब स्थितियों को देखा जाए तो जल्द ही कर्नाटक कांग्रेस में पैदा हुए अनेकों डीके मुख्यमंत्री Siddaramaiah को झटका देंगे और मंत्रिमंडल विस्तार के बाद कांग्रेस विधायकों की नाराजगी खुलकर सामने आ जाएगी, जिसके बाद ऑपरेशन लोटस को कर्नाटक में हरी झंडी मिलने का अनुमान भी लगाया जा रहा है। राजनीति के ज्ञाताओं ने कर्नाटक में सरकार बनते ही भविष्यवाणी कर दी थी कि आने वाले कुछ ही समय के अंदर कर्नाटक दूसरा राजस्थान बनेगा, दूसरा मध्य प्रदेश भी बन सकता है। और डीके के जो तेवर फिलहाल देखने को मिल रहे हैं उससे ऐसा नजर आ रहा है कि DK Shivakumar कांग्रेस आलाकमान को बड़ा झटका देने के मूड में है और इसी को ध्यान में रखते हुए डीके ने बीजेपी नेताओं से मुलाकात कर उनसे सीक्रेट बैठक कर बड़ा झटका है वो Siddaramaiah सरकार को दे दिया है। कांग्रेस आलाकमान को एक साफ संदेश भेज दिया है कि अभी भी भारतीय जनता पार्टी का दरवाजा डीके के लिए खुला पड़ा है और डीके के पास कांग्रेस के 40 से ज़्यादा विधायकों का समर्थन है। ऐसे में डीके यदि कांग्रेस छोड़कर बीजेपी में शामिल होते हैं या फिर कांग्रेस से बगावत करते हैं अपने समर्थक विधायकों के साथ, तो फिर Siddaramaiah सरकार का बचकन बचना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। कुल मिलाकर कहा जा सकता है कि DK Shivakumar एक तरह से सचिन पायलट बन सकते हैं या फिर दूसरे सचिन पायलट बन सकते हैं, या फिर कह सकते हैं कि जो जो कमलनाथ सरकार गिराने के लिए ज्योतिरादित्य सिंधिया ने कदम उठाया था वही कदम अब जो DK Shivakumar भी उठा सकते हैं। कुल मिलाकर कहा जा सकता है कि कर्नाटक कांग्रेस में कुछ भी नहीं ठीक नहीं चल रहा है और आने वाले समय में एक बड़ा बवाल भी देखने को मिल सकता है। फिलहाल कर्नाटक कांग्रेस की स्थिति पर आपके क्या विचार हैं? क्या Priyank Kharge के बयानबाजी के बाद किसी तरह के जो बदलाव करने का फैसला है वो Siddaramaiah सरकार लेगी? क्या RSS पर बैन लगाया जाएगा? क्या हिजाब प्रतिबंध को हटाया जाएगा? या अन्य जो मांगे जो एमनेस्टी इंटरनेशनल इंडिया एनजीओ की तरफ से की गई थी उस पर भी Siddaramaiah सरकार विचार करेगी? इस पर आप अपने विचार में कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो अपडेट, अगली न्यूज, अगली खबर के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।